नमस्कार, मैं डॉक्टर श्रद्धा वशिष्ठ आपका Sabkishiksha में बेहद स्वागत करती हूँ। केंद्रीय विद्यालय दाखिला प्रक्रिया से संबंधित कुछ ऐसे सवाल हैं जो ज्यादातर अभिभावक जानना चाहते हैं। सवाल कि वह कितने भर सकते हैं फॉर्म, और यह सवाल वह अभिभावक भी जानना चाहते हैं जो बाल वाटिका के ऑफलाइन फॉर्म भर रहे हैं, वह अभिभावक भी जानना चाहते हैं जो कक्षा पहले ही ऑनलाइन फॉर्म भर रहे हैं, और वह अभिभावक भी जानना चाहते हैं जो दूसरी और उससे ऊपर की कक्षाओं के ऑफलाइन फॉर्म भर रहे हैं। तो आपके इन सवालों से संबंधित सारी शंकाएँ आज की वीडियो के माध्यम से मैं उन्हें क्लियर करने जा रही हूं, उन्हें दूर करने जा रही हूं। तो सबसे पहले बताना चाहूंगी कक्षा दूसरी और उससे ऊपर की कक्षाओं के बारे में। केंद्रीय विद्यालयों में कक्षा दूसरी और उससे ऊपर की कक्षाओं में ऑफलाइन दाखिला प्रक्रिया के माध्यम से बच्चों के एडमिशन होते हैं। देश भर के सभी केंद्रीय विद्यालय अपने विद्यालय में किस क्लास में किस कैटेगरी के तहत कितनी सीटें खाली हैं इसके संबंध में जानकारी जारी करते हैं, और यह जानकारी आप केंद्रीय विद्यालय के बाहर लगे नोटिस बोर्ड के माध्यम से भी प्राप्त कर सकते हैं या फिर उस केंद्रीय विद्यालय की वेबसाइट पर जाकर भी इसके संबंध में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अब क्या एक से ज्यादा ऑफलाइन फॉर्म भरे जा सकते हैं? तो इसके जवाब में कहना चाहूंगी कि एक विद्यालय के एक से ज्यादा ऑफलाइन फॉर्म नहीं भरे जा सकते, लेकिन अलग-अलग विद्यालयों के आप जितने चाहो उतने ऑफलाइन फॉर्म भर सकते हैं। यानी कि अगर आपके घर के पास तीन केंद्रीय विद्यालय हैं और उन तीनों केंद्रीय विद्यालयों में उन कक्षाओं में सीटें खाली हैं जिनमें आप अपने बच्चों का दाखिला करवाना चाहते हैं, तो आप उन सभी उन तीनों केंद्रीय विद्यालयों में फॉर्म भर सकते हैं। अगर आपके घर के पास चार केंद्रीय विद्यालय हैं, उन चारों में उन्हीं कक्षाओं में सीटें खाली हैं जिनमें आप अपने बच्चे का दाखिला करवाना चाहते हैं, तो आप उन चारों केंद्रीय विद्यालयों में फॉर्म भर सकते हैं। कहने का मतलब यह है कि कोई लिमिट नहीं है, कोई सीमा नहीं है कि इतने ही ऑफलाइन फॉर्म भर सकते हैं। आपके घर के पास जितने केंद्रीय विद्यालय हैं आप उनके ऑफलाइन फॉर्म भर सकते हैं, बशर्ते आपके कागजात सही हो। लेकिन यहाँ मैं कहना चाहूंगी कि एक केंद्रीय विद्यालय के एक से ज्यादा ऑफलाइन फॉर्म नहीं भरिएगा। अब बात आती है कक्षा पहली के ऑनलाइन फॉर्म की। तो आप सभी को बताना चाहती हूँ कि कक्षा पहली में देश भर के सभी केंद्रीय विद्यालय में ऑनलाइन माध्यम से दाखिले होते हैं, ऑनलाइन फॉर्म सबमिट होते हैं और फिर बच्चों का दाखिला होता है। पूरे देश के लिए तिथियां और दाखिले संबंधित जो जानकारी होती है वह पूरे देश के सभी केंद्रीय विद्यालयों के लिए एक होती है, स्टैंडर्ड होती है। एक ऑनलाइन फॉर्म के माध्यम से आप तीन केंद्रीय विद्यालयों के नाम लिख सकते हैं। अब लोग मुझसे पूछते हैं कि मैम क्या एक से ज़्यादा हम ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं, एक से ज़्यादा ऑनलाइन फॉर्म अपने बच्चे के लिए भर सकते हैं, क्योंकि हम, मैं यहाँ रहता हूँ, मेरी बीवी उस राज्य में रहती है, तो मैं अपने राज्यों के फॉर्म का नाम लिखूँ या स्कूलों का, केंद्रीय विद्यालयों का नाम लिखूँ फॉर्म में, या मेरी बीवी जहाँ रहती है वहाँ हम वहाँ जो केंद्रीय विद्यालय है उनके, उनका नाम लिखें फॉर्म में। तो आपको बताना चाहूँगी, यहाँ पर मैं अपनी राय देना चाहूँगी। हालांकि केंद्रीय विद्यालय ये कहता है कि एक ऑनलाइन फॉर्म में तीन केंद्रीय विद्यालयों का नाम आप लिख सकते हैं, बशर्ते आपके पास एड्रेस प्रूफ होना चाहिए। और एड्रेस प्रूफ वह कौन सा मानते हैं जो आपने ऑनलाइन फॉर्म में भरा है। तो ऐसी स्थिति में आपको यह राय दूंगी कि आप अलग ईमेल आईडी का इस्तेमाल करके और एक अलग फ़ोन नंबर का इस्तेमाल करके आप दो ऑनलाइन फ़ॉर्म भर सकते हैं या दो से ज़्यादा ऑनलाइन फ़ॉर्म भर सकते हैं। बशर्ते आप दोनों ऑनलाइन फ़ॉर्म में एक जैसे सेम केंद्रीय विद्यालयों के नाम नहीं लिखे, क्योंकि ऐसे करने में तो आपके ऑनलाइन फ़ॉर्म रद्द हो जाएँगे। यहाँ पर उदाहरण देकर बताना चाहूँगी। उदाहरण के तौर पर मैं दिल्ली में रहती हूँ, मेरे हस्बैंड पुणे में रहते हैं और अगर मेरा बच्चे का केंद्रीय विद्यालय में दाखिला करवाना है तो मैं दिल्ली के तीन केंद्रीय विद्यालयों के नाम एक ऑनलाइन फ़ॉर्म में भर के फ़ॉर्म को सबमिट करवा दूँगी और जो एड्रेस होगा मेरा दिल्ली का होगा, ताकि जब बच्चे का एडमिशन हो तो वह दिल्ली के एड्रेस पर बच्चे को दाखिला दे सके। अब मेरे हस्बैंड जो पुणे रहते हैं, वह अपने फ़ोन नंबर, अपने ईमेल आईडी से पुणे के तीन केंद्रीय विद्यालयों का नाम भरकर फ़ॉर्म को सबमिट करवा सकते हैं, क्योंकि मेरे हस्बैंड बच्चे के पिता है और माता पिता में से किसी के नाम का एड्रेस प्रूफ चलता है तो मेरे हस्बैंड का वहाँ पे एड्रेस प्रूफ चल जाएगा। और इस बार जो वहाँ के केंद्रीय विद्यालयों के नाम ऑनलाइन फ़ॉर्म में भरे जाएँगे, वो जो मैंने ऑनलाइन फ़ॉर्म में केंद्रीय विद्यालयों के नाम लिखे हैं उनसे बिल्कुल अलग होंगे। यानी कि एक केंद्रीय विद्यालय को अलग अलग ऑनलाइन फ़ॉर्म में उनके नाम मत भरिए, अलग अलग केंद्रीय विद्यालयों के फ़ॉर्म में नाम आप भर सकते हैं। आप फ़ोन नंबर भी अलग रखिएगा, आप ईमेल आईडी भी अलग रखिएगा। ऐसे में आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगी और आप नियम के अनुसार भी चल रहे होंगे। उम्मीद करती हूँ आप समझ पा रहे होंगे मैं क्या कह रही हूँ। फिर से एक बार बताती हूँ, अलग अलग केंद्रीय विद्यालयों के फ़ॉर्म भरने के, नाम भरने के लिए आप अलग अलग ऑनलाइन फ़ॉर्म इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन याद रखिएगा एक ही केंद्रीय विद्यालय को अलग बार बार ऑनलाइन फ़ॉर्म में नाम उसका मत भरिएगा। अब तीसरा जो बाल वाटिका संबंधित ऑफलाइन फ़ॉर्म है, क्या एक बाल वाटिका अगर एक बच्चे के नाम से क्या एक ही बाल वाटिका के तहत हम फ़ॉर्म भर सकते हैं? जी नहीं, अगर आपके घर के पास एक से ज़्यादा बाल वाटिका कक्षाओं में, मतलब केंद्रीय विद्यालय में बाल वाटिका कक्षाओं को पढ़ाया जाता है तो दोनों केंद्रीय विद्यालयों के फ़ॉर्म भर सकते हैं, क्योंकि ऑफलाइन फ़ॉर्म है, कोई परेशानी नहीं होगी। हालाँकि कहना चाहूँगी कि ऐसी स्थिति बहुत ही कम लोगों के साथ होगी, क्योंकि देश भर में कुल उनचास ही ऐसे केंद्रीय विद्यालय हैं जब बाल वाटिका कक्षाओं में पढ़ाया जा रहा है। हाँ, ये हो सकता है कि पति पत्नी अलग अलग स्टेट में रहते हैं, दूर रहते हैं, दोनों के अलग अलग ड्रेस प्रूफ बने हैं, ऐसे में दोनों के घर के पास पास जहाँ वे रहते हैं वहाँ पर बाल वाटिका कक्षाएँ केंद्रीय विद्यालय में पढ़ाई जा रही है नज़दीकी केंद्रीय विद्यालय में, तो उनकी स्थिति में कहीं ना कहीं एक फेवरेबल सिचुएशन है कि वे वहाँ का भी ऑफलाइन फ़ॉर्म भर सकते हैं और यहाँ का भी ऑफलाइन फ़ॉर्म भर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आप समझ गए होंगे कि कक्षा दूसरी से नौवीं के कितने भी ऑफलाइन फ़ॉर्म आप भर सकते हैं, लेकिन एक केंद्रीय विद्यालय को में बार बार फ़ॉर्म मत भरिएगा। दूसरा, कक्षा पहली की ऑनलाइन फ़ॉर्म भी आप एक से ज़्यादा भर सकते हैं, लेकिन अलग अलग ऑनलाइन फ़ॉर्म में एक ही केंद्रीय विद्यालय का नाम नहीं भरिएगा, अलग अलग केंद्रीय विद्यालय के लिए आप भर सकते हैं। और तीसरा, बाल वाटिका के लिए भी आप अलग अलग ऑफलाइन फ़ॉर्म भर सकते हैं, लेकिन एक ही बाल वाटिका को अलग अलग ऑफलाइन फ़ॉर्म में मत भरिएगा, अलग अलग बाल वाटिका के लिए अलग अलग ऑफलाइन फ़ॉर्म भरा जा सकता है। उम्मीद करती हूँ इस वीडियो में आपको समझ आ गया होगा कि केंद्रीय विद्यालय दाखिला प्रक्रिया में एक ही केंद्रीय विद्यालय के लिए बार बार फ़ॉर्म भरने से आपके द्वारा भरे जा रहे फ़ॉर्म को कैंसिल किया जा सकता है। उम्मीद करते हैं इस जानकारी से आपको लाभ होगा। मुझे डॉक्टर श्रद्धा वशिष्ठ को इजाज़त दीजिए। नमस्कार।